सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ शानदार होंगे, जानदार होंगे। और आज का जो सेशन है हमारा वो एक इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है ऑन हिज ब्लाइंडनेस के ऊपर। इसकी फर्स्ट क्लास एक्चुअली हो चुकी है, सेकंड क्लास आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। और फर्स्ट क्लास में हमने जॉन मिल्टन के बारे में और ओरिजिनल टेक्स्ट जो है उससे हमने पोएम को समझा था और भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हम डिस्कशन किए थे। आज यहाँ पे हम समरी देखने वाले हैं ऑन हिज ब्लाइंडनेस की, स्टेंजा बाय स्टेंजा और पूरी चीज़ों और भी जो इंपॉर्टेंट फैक्ट जो छूट गए हैं वो भी आज यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है। जो भी English PGT mains की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए एक सिंपल सा है कि अगर आप English PGT mains की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप से जुड़ सकते हैं और एक अच्छी तैयारी आप करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। और हमारे जो हमारे साथ जुड़ना है उसके लिए क्या करना होगा, आपको REWA institute app डाउनलोड करना है और फिर आप लोग वहाँ से जुड़ करके हमसे तैयारी, हम हमारे साथ तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। जो हमारा जो कोर्स है पूरा, ठीक है, उसमें मैं आप लोग को बता दूँ, ये हमारा कोर्स है REWA institute का उच्च उच्च माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा या चयन परीक्षा कोर्स 2023। इसकी जो फीस है मात्र 1599 है, एक साल की वैलिडिटी रहेगी। इसमें रहेगा क्या क्या, तो पूरा इंग्लिश लिटरेचर आपका कवर अप होगा, English grammar cover up होगा, मतलब ऑल 20 यूनिट्स कवर की जाएंगी। साथ में आपको टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल कराई जाएगी REWA institute की, जैसे प्री में कराया गया था और अच्छा आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में आए थे, उसी तरह आपको मेंस की भी क्वेश्चन सीरीज दी जाएगी। तो इसमें ऑल 20 यूनिट्स को कवर कराना है, ठीक है। और अगर आप लोग अधिक जानकारी लेना चाहते हैं तो आप हमारे इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं या मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पे। और अगर आप हमारे ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं तो REWA institute के ऐप भी आपको डिस्क्रिप्शन में वीडियो लिंक मिल जाएगी, वहां से आप कर उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं REWA institute app को। यूट्यूब चैनल भी हमारा REWA institute के नाम से, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को और पढ़ते हैं ऑन हिज ब्लाइंडनेस को, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स, आप लोग अभी पढ़ रहे हैं, आप लोग को पढ़ने में मजा आ रहा होगा, ठीक है। और भी आगे क्या-क्या चीजें हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे उसके बारे में सब चीजें आप लोग से आज डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमने जो फर्स्ट हमारी क्लास हुई थी वो हुई थी जॉन मिल्टन के ऊपर, तो जॉन मिल्टन के हमने पढ़ लिया था इनके बारे में, ठीक है। दूसरा, ये जो ओरिजिनल टेक्स्ट है when I consider how my light is spent, इसका जो ओरिजिनल टेक्स्ट है वो भी हमने देख लिया था। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे जो हमने इसके देखे थे, ठीक है। और भी यहाँ पे हम बहुत सारी चीजें, ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो हम लोग ने देख लिए थे, ठीक है। जैसे कि राइमिंग स्कीम क्या होती है और भी बहुत सारी चीजें। उसके बाद हमें आज जो पढ़ना है वो पढ़ना है समरी, ठीक है। स्टेंजा बाय स्टेंजा हम इसकी समरी को देखेंगे, डिस्कस करेंगे। फिर और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी हैं उनको भी हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है।
इस तरह से देखिए मैं आपको पूरी चीज़ें इंपॉर्टेंट फैक्ट, स्ट्रक्चर, फॉर्म्स, ये पूरी चीज़ें आप लोग को मैं पढ़ाऊँगा। इसी तरह से जितने भी टॉपिक हैं वो मैं आपको पढ़ाऊँगा। उसके बाद फिर जो बचेगा आपको MCQs भी आप लोग को मैं कराऊँगा, ठीक है। मतलब टोटल मतलब फुल ऑन स्टडी आपकी रहेगी, ठीक है। और इस तरह से आप लोग तैयारी करके निश्चित तौर पे परीक्षा पे क्या हो जा हो पाओगे, सफल हो पाओगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। देवियों सज्जनों, लेसन समरी है हमारी स्टेंजा वन की, ठीक है। और जो हमारी चार चार लाइन के स्टेंजा उसको हम उठाएँगे और उसकी समरी को हम समझेंगे, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स, आप लोग तैयार हैं? सभी लोग जुड़ गए हैं क्लास में क्या? गुड इवनिंग सभी को। Good evening Pramod ji, good evening Neha ji, D K Shukla ji, Roshni ji, Charan Singh ji, ठीक है। हरिओम रोशनी जी, हरिओम। चलिए तो आगे चलते हैं और आगे हम लोग पढ़ते हैं। सो स्टैंजा जो वन है फोर लाइन का, उसमें हम देखते हैं इसकी जो राइमिंग स्कीम है, पहली बात तो मैं बता दूँ ए बी बी ए है, ठीक है। और A B B A, A B B A, C D E, C D E करके इसकी राइमिंग स्कीम है। इसके पूरे स्टैंजा को हम पढ़ते हैं और समझते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, when I consider how my light is, is spent, or half my days in this, uh, in this dark world and bide, and that one talent which is death to hide, God uh, lost with me, useless though my soul more bent, ठीक है। तो ये पूरी क्या है, लाइन है। इसके बारे में हम लोग क्या करेंगे, डिस्कशन करेंगे, ठीक है, ठीक है। चलिए तो फर्स्ट जो फोर लाइन है उसका हम आ, समझते हैं उसकी summary. The poet start the poem with when. जो पोएट है उसने अपनी जो पोएम है वो व्हेन से स्टार्ट की है। Thus he introduce his idea in the very beginning. और इसका जो सबसे शुरुआती वाला पार्ट है उसमें पोएट जो है एक आइडिया को के बारे में क्या कर रहे हैं, बात कर रहे हैं। वो क्या है तो उसको आगे समझते हैं। According to him he often think that half of his life or sight or intelligence has been spent is serving humanity. मतलब यहाँ पे जो पोएट है उनकी जो आधी जिंदगी है वो आ, निकल चुकी है और जो उनको काम दिया गया था गॉड के द्वारा वो काम करने में या फिर मानवता की सेवा करने में उनकी जो आधी जिंदगी है वो क्या हो चुकी है, निकल गई है। लेकिन जो आधी जिंदगी बची हुई है उसके बारे में पोएट क्या कहते हैं, but now he has lost his eyesight. लेकिन वर्तमान में क्या हुआ है, आधी जिंदगी के बीतने के बाद क्या हुआ है, इनके जो आँखों की रोशनी है वो जा चुकी है, ठीक है। ऐसा पोएट बोल रहे हैं कि इनके आँखों की जो रोशनी है, पोएट की जो आँखों की रोशनी है वो जा चुकी है आए आधी लाइफ होने से पहले ही। So his other half life is dark now and wide. और जो बची हुई आगे की आधी लाइफ है वो कैसी है, डार्क है और वाइड है, मतलब अंधेरी है, क्योंकि उनको दिख कुछ नहीं रहा, मतलब अंधेरा, मतलब नहीं बोलते हैं कि, अ, सब, अ, अंधेरामय है, उस तरह से है। और जो आगे का अंधेरामय जीवन है वो कैसा है, डार्क, अ, सॉरी वाइड हो चुका है, मतलब वो व्यतीत ही नहीं हो रहा है, ठीक है, वो व्यतीत ही नहीं हो रहा। चैलेंजिंग एज वेल, और जो चैलेंज है, चैलेंज है वो भी क्या है, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि भैया देखिए अगर वो जन्मांध हो, जन्म से अंधा हो, तो फिर एक बात ये होती है कि उसको हर चीज़ की आदत प-, पड़ जाती है, लेकिन वो व्यक्ति जो है वो उसको सब चीज़ दिखती थी और अचानक से वो क्या हो गया, अंधा हो गया है। तो इसका मतलब ये है कि अब उसका जो जीवन है वो कैसे निकलेगा, ये बहुत ही चैलेंजिंग, मतलब, अ, बहुत ही ज़्यादा क्या कहना चाहिए, अ, चैलेंजिंग जो चीज़ बची है, जीवन बचा है वो है अब। The one talent which he had is useless now because without eyesight he can't write. ठीक है, अब जो बचा हुआ, जो उनका टैलेंट है, the one talent, जो उनका टैलेंट है, कौन सा उनके पास टैलेंट है, जॉन मिल्टन के पास वो टैलेंट है, इनका, अ, टैलेंट है वो राइटिंग का, ठीक है, ऑफ राइटिंग लिखा है ना, तो राइटिंग का जो टैलेंट है वो है, which had, वो उनके पास है, is useless, अब वो क्या हो गया है, वो भी बिना काम का हो गया है। Now because without eyesight he can not write, क्योंकि जो बिना आई साइट के वो व्यक्ति लिख नहीं सकता। जैसे आप लोग हैं, हम लोग हैं, या पढ़ना है लिखना है, तो उसमें आई की, आँखों की रोशनी की तो बहुत परम आवश्यकता है। लेकिन यहाँ पे क्या बोल रहे हैं भैया, टैलेंट तो है पोएट के पास, लेकिन वो क्या हो चुका है, वो यूजलेस हो चुका है, because क्योंकि उनकी आई साइट जो है वो जा चुकी है, इसलिए वो लिख नहीं सकते। ठीक है, नेक्स्ट जो लाइन है उसको देखते हैं। Thus it is just a load from God, Lord from God that has been bestowed on him. अब यहाँ पे, यहाँ पे जो पोएट हैं, यहाँ पे करेंगे वो पोएट जो क्वेश्चन किससे करेंगे, हमारे जो पोए-, भगवान हैं उनसे, कि भगवान आपने ऐसा क्यों किया भगवान, ठीक है। तो ये जो बात होती है ना, वो क्या करेंगे, भगवान से क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। और उसी चीज का इनको क्या है, दुख भी है, ठीक है। तो यहाँ पे है thus it is just a load from God that has been bestowed on him. मतलब यहाँ पे जो बेस्टोव, इसका मतलब होता है कोताही बतर-, बरतना, मतलब किसी से थोड़ा सा, अ, क्या होना, नाराज होना, या थोड़ा सा, अ, अलग प्रकार से एक, भगवान ने मतलब जीवन में एक अलग प्रकार से क्या कर दिया, आ, कोई चीज़ दे दी जो मतलब अनवांटेड थी, ऐसी चीज़ को हम और उसके लिए हम क्या बोलें, उसी चीज़ को समझाना, ठीक है। तो ये बात होती है। अब यहाँ पे मैं आप लोग को बता दूँ कि thus it is just a load. अब यहाँ पे उनके ऊपर ये बहुत भारी जो बोझ है वो आ पड़ा है, ठीक है। कौन सा बोझ? कि जो उनका क्या हो चुका है, जो बोझ उनके ऊपर क्या हो, आ चुका है, जो अंधे हो चुके हैं, ठीक है। और वही भगवान से वो क्या है कह रहे हैं, भगवान को एक तरह से भगवान से शिकायत कर रहे हैं। बेस्टो मतलब कोताही, मतलब वही शिकायत करना, तो शिकायत कर रहे हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, the the poet lament over the loss of his eyesight. अब यहाँ पे जो पोएट है वो लेमेंट है, लेमेंट मतलब होता है दुखी। तो जो पोएट हैं वो अपनी आँख की रोशनी जो चली गई है उससे दुखी हैं। And wonders what this talent means for him now as without eyesight he can he can not use it, ठीक है। अब and wonders what this talent means for him now as without eyesight he can't use it. अब यहाँ पे वो आश्चर्यचकित भी हैं कि बताओ जो मेरा टैलेंट है उसका मैं अब कैसे बिना बिना आई साइट के, बिना आँखों की रोशनी के कैसे मैं उसका यूज कर पाऊँगा, और he can he he can not use it, और उसका वह जो है प्रयोग उपयोग नहीं कर सकते, किसका, राइटिंग का, ठीक है। तो ये पूरा हमारी फर्स्ट स्टेंजा जो है चार लाइनों का, उसके उसका हमने एक क्या देखा यहाँ पे अर्थ देखा, ठीक है। अब हम चलते हैं स्टेंजा नंबर टू पर और उस पर बात करते हैं, उसमें क्या कहना चाहते हैं पोएट, उसके बारे में हम समझते हैं, ठीक है। To serve, to serve there with my maker and present my true account, lest he returning chide, doth God exact deliver, lighted denied, I fondly ask, but patient to prevent, ठीक है। सब लोग जुड़ गए हैं, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और इस क्वेश्चन को समझते हैं, ठीक है, इस स्टेंजा को समझते हैं। To serve there with my maker, ठीक है, to serve there with my maker and present my true account, lest he returning chide, doth doth, यहाँ पे जो डी ओ टी एच होता है ना, इसका मतलब होता है डज, ठीक है, ध्यान रखिएगा does. Does God exact deliver light denied, I fondly ask but patient to prevent, ठीक है। अब यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा, in this lines the lament of poet turns into desire and wonder. अब यहाँ पे जो पोएट हैं वो क्या इस दुखी क्यों हैं कि भैया जो उनकी इच्छाएँ थी, जो बची हुई इच्छाएँ हैं, जो उनका इच्छाएँ हैं वो पूरी नहीं हो पाएँगी, इसलिए वो क्या है, लेमेंट है। लेमेंट मतलब समझते हैं, लेमेंट मतलब होता है दुखी, ठीक है, तो दुखी। और वंडर मतलब क्या है, आश्चर्य। अब वो आश्चर्यचकित भी हैं कि वो जीवन जो है उनका वो कैसे व्यतीत होगा बिना आई साइट के। तो यहाँ पे ये जो लाइन है तो वहाँ पे पोएट बहुत दुखी हैं क्योंकि उनके जो डिजायर थी वो कैसी पूरी होगी, और वो आश्चर्यचकित भी हैं, क्यों? क्योंकि उनकी बिना आई साइट के कैसे काम होगा आगे का। तो यहाँ पे ये है, he says that, he says that, he says that he desired to serve his maker, but because of this blindness he cannot do so. ठीक है, तो he says that he desired to serve his maker. अब लेकिन उनकी इच्छा है, वो ऐसा कहते हैं कि उनकी वैसी इच्छा है कि वो अपने मेकर मतलब भगवान ने जो उनको बनाया जिस काम के लिए, उस चीज से वो भगवान की क्या कर सके, सेवा कर सके। लेकिन because of this blindness he can not do so, लेकिन उनका जो ब्लाइंडनेस है, जो उनको आँखों की रोशनी है, उसके कारण वो वो काम नहीं कर सकते। He wonders if God still want to serve him in spite of the fact that his sight is gone. अब भले ही वह आश्चर्यचकित तो है ही, ले, अ, लेकिन अगर भगवान ने उनकी अ, क्या कर ली है, आई साइट भले ले ली है, उसके बावजूद भी वो भगवान जिस लिए उसको उनको बनाए हैं वो अपना काम करते रहेंगे, ऐसा वो विचार कर रहे हैं। ऐसा विचार कर रहे हैं कि भैया भगवान भले ही उनको जिस चीज़ के लिए बनाए थे और वो वही काम करेंगे, भले उनकी आई साइट नहीं है के बावजूद भी वो ये काम करेंगे। ठीक है, कौन सा काम करेंगे, राइटिंग वाला। ठीक है, the poet says that this foolish thought often haunts him. ठीक है, the poet says, जो पोएट है वो कहते हैं कि मैंने ये क्वेश्चन जो है भले मूर्खता से ही पूछा हो, लेकिन यहाँ पे ये देखिए, आई फाउंडली आस्क, क्या पूछा था इन्होंने कि भगवान ने क्या मुझे डे लेबर, जो डे लेबर होता है ना, बिना आँखों के क्या डे लेबर चाहते हैं मुझसे कराना, मतलब भगवान क्या ऐसा चाहते हैं कि मुझसे मजदूरी कराएँ। ठीक है, आई फाउंडली आस्क, मैं मूर्खता पूर्वक या फिर मैं बड़ी विनम्रता पूर्वक उनसे क्या करता हूँ, पूछता हूँ, किससे, भगवान से पूछना चाहता हूँ। The poet says that that this foolish thought often haunts him, जो ये थॉट्स है वो इनको क्या करता है, डराता है। कौन, किनको डराता है, इनको डराता है, किनको, पोएट को। ठीक है, तो ये चीज आप लोग को क्या करना है, ध्यान रखना है। इतना आप लोग को समझ में आया होगा। इन्हीं से पोयम बनेगी और ये जो शब्द मिल रहे हैं ना, यही शब्द के सिनोनिम्स एंटोनिम्स आपसे परीक्षा में पूछे जाएँगे, जो आप लोगों को क्या करना है, ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए अब कौन कौन सा शब्द, जैसे यहाँ पे एक चाइल्ड शब्द मिला, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसको आप लोग पढ़ के चलना। ठीक है, फाउंडली एक वर्ड आपको मिला, फॉन्डली, इसको आप लोग को ध्यान रख के चलना है, और भी कुछ वर्ड आप लोग को मिलेंगे, उनको भी आप लोग को ध्यान रख के चलना है। ठीक है, स्टेंजा नंबर थ्री है that murmur soon reply. अब ध्यान दीजिएगा इस लाइन पे, that murmur soon reply God doth not need either man's work or his own gifts, who best wear his mild yoke they serve him best, his state is kingly, a thousand at his, uh, binding speed. अब ठीक है, ये जो है इनका स्टैंजा नंबर थ्री है, इस पे हम देखते हैं क्या क्या वो चीज बोली जा रही है। In this line the poet says that when such foolish thought come into his mind. अब यहाँ पे जो पोएट बोल रहे हैं वो ये कि मेरे जो दिमाग में ना बहुत सारे मूर्खता पूर्वक जो हैं, अ, थॉट हैं, जो वो, अ, कहना चाहिए कि थॉट को क्या बोल सकते हैं अपन, मन में विचार आना, तो विचार जो है वो कई प्रकार के मन में आते हैं, मूर्खता पूर्वक जो विचार है वो मन में आते हैं, ठीक है। The patient at the patient, the patience, patience at once comes to reply that the work of man does not please good God, but the who best bear his mind yoke, I A the, the, the one who remain patient and content with what he has it most like him. अब यहाँ पे देखिए, the patient at once comes to reply the does not, यहाँ तक देखिए। यहाँ पे अब जो पोएट कहना ये चाह रहे हैं कि देखिए इनके दिमाग में बहुत सारे क्या आ रहे हैं, अम, दिमाग में बहुत सारे, अ, शब्द आ रहे हैं, थॉट आ रहे हैं, जो इनको क्या करते हैं मूर्खतापूर्वक जो थॉट होते हैं वो इनके दिमाग में आते हैं, किसके, पोएट के। लेकिन जो पेशेंस होता है ना, पेशेंस मतलब समझते हैं आप लोग, पेशेंस मतलब होता है, अम, कहना चाहिए कि धैर्य, जो धैर्य है ना वो इसका रिप्लाई करते हैं बहुत जल्द। कौन ध-, धैर्य, जैसे मान लीजिए हमारे दिमाग में है ना एक मन के लिए कि उसने ऐसा गलत किया, लेकिन अगेन एक धैर्य होता है, अरे हो गया, कर लिया तो कर लिया, आगे देखा जाएगा, हो गया, जो होगा भगवान जाने, उनकी माया जाने, ऐसा अपन लोग बोलते रहते हैं ना। तो उसी प्रकार ये वर्ड बोल रहा है कि हमारे जो मन में है वो बड़बड़ाहट बहुत आती रहती है, लेकिन पेशेंस जो धैर्य है ना उसका जल्दी ही रिप्लाई कर देता है, ठीक है। Man does not please God, ठीक है। But the who, but the who best bear his mind yoke, लेकिन जिसके दिमाग में ज्यादा बोझ है, ज्यादा उसको क्या किया है उसको, अ, देखिए, bear his mind they serve him best, लेकिन जो भी, जिसको भी जो काम मिला है, जिसके ऊपर जो भगवान ने बोझ डाला है, उसको अच्छे से अच्छे तरीके से लोगों को करना चाहिए। His state is kindly, जो उसका राज्य है वो बहुत बड़ा है, उसका जो राज्य है वो कैसा है, काइंडली है, बहुत बड़ा है। Thousand at his binding speed, और उसके यहाँ हजारों हजारों लोग जो है ना, थाउजेंड्स मतलब क्या होता है, हजारों लोग क्या है उसके यहाँ काम करने वाले हैं, और जो क्या कर सकते हैं उसके काम के लिए जो है इंतजार कर रहे हैं, उसके काम के लिए लगे पड़े हैं, ठीक है। आगे क्या है लाइन, आगे की लाइन समझते हैं। आप लोग को समझ में आ रहा है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है?
कोई अगर हो तो आप बताइए। चाइड मीन्स स्कॉल्ड, डांटना। यस सीलम जी बिल्कुल आपने सही बोला। चाइल्ड मतलब, चाइल्ड मतलब होता है, अ, डांटना, फटकारना, ठीक है नेहा जी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखा है, and post over land and ocean without rest they also serve who only stand and wait, ठीक है। अब इसकी लाइन, जो ये लाइन है इनका क्या मतलब है, तो इसको समझ लीजिए आप लोग। ऑन द अदर हैंड, ठीक है, on the other hand there are some other angels also who serve him just by standing and waiting before God. मतलब ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो भगवान की सेवा करने के लिए क्या हैं, अम, इंतजार में हैं, ठीक है, वेट कर रहे हैं कि भगवान का, अ, मतलब, अ, भगवान हमें दे वो काम तो हम करें। जैसे मान लीजिए मैं पढ़ा रहा हूँ, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो चाहते हैं कि ऑनलाइन टीचिंग करें, ठीक है, तो ये जो है वो वेटिंग में है, तो ये बात है। यहाँ पे इस लाइन का मतलब ये है and post over land and ocean without rest, मतलब ऐसे बहुत सारे हजारों हजारों लोग हैं, चाहे वो आपके ओशियन में हो, समुद्र में हो या फिर जमीन पे हो, सब बिना मह-, बिना रुके, बिना आराम के काम करने के लिए क्या है, तैयार है। They also serve with, um, serve who only stand and wait. और ऐसे भी लोग हैं जो काम तो कर ही रहे हैं, कुछ ऐसे भी लोग हैं जो अपनी सेवा देने के लिए खड़े हुए हैं लाइन पे, अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो मैंने आप लोग को पूरा, अ, अ, इसका समरी बताई वो आप लोग को समझ में आई होगी और निश्चित तौर पे समझ में आई होगी। और अगर कोई अभी प्रॉब्लम है तो आप मुझे बताइए, मैं उसको निश्चित तौर पे सॉर्ट आउट करूँगा। According to him, their service is equally believable to God as that of the first category of angels. The poet compare himself with the latter angel who, uh, just keep patient. Thus, mm, in the end, the poet is quite satisfied as he is also serving God just by keeping patience. अब यहाँ पे जो लास्ट का यहाँ पे जो लाइनें हैं उसमें पोएट ये बोलता है कि देखिए दो तरह के लोग हैं, एक तो अपना काम कर रहे हैं, दूसरा अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं। तो पोएट ये बोलते हैं कि मैं भी जितना मेरे पास सक्षम है बल, मैं भी अपने जो जिस काम के लिए भगवान ने मुझे बनाया है, जिस काम के लिए हमें भगवान ने बनाया है, उसको क्या करेंगे हम, अ, उसके, अ, अ, उस काम को हम क्या करेंगे, करेंगे, ठीक है, पर पूरे मन तन मन से करेंगे। ऐसा यहाँ पे पोएट क्या कर रहे हैं, बोल रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग को क्या करनी है, समझनी है, ठीक है। अब पोएट यहाँ पे काम करने के लिए तैयार है मतलब, ठीक है। तो ये जो अभी मैंने आप लोग को बताया, ये पूरा मैंने आपको समरी समझाई है। इसमें जितनी भी चीज़ें मुझे जानकारी में थी मैंने आपको पूरा बताया है। अभी भी अगर आप लोगों को कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे बताइए, मैं उसको निश्चित तौर पे सॉर्ट आउट करूँगा और आगे हम लोग चलेंगे इसमें और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को देखेंगे, ठीक है। तो कोई कमेंट तो नहीं है आप लोगों का, अगर हो तो बताइए, तो उसको निश्चित तौर पे सॉर्ट आउट किया जाएगा। सीलम जी, भागीरथ जी, डी के शुक्ला जी, रोशनी जी, ठीक है, और भी जितने लोग जुड़े हैं, प्रमोद जी, ठीक है, नेहा राठौर जी, अगर कोई भी अगर आप समस्या है तो आप लोग निश्चित तौर पे मुझे बताइए, मैं उसको दूर करने का प्रयास करूँगा, ठीक है। और सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूँ कि यूनिट नंबर 17, 18, 19, 20 मैं आप लोग को पहले कवर अप कराऊँगा। उसके बाद उधर आपकी जो ग्रामर वाली जो यूनिट्स हैं वो आपकी चलती रहेंगी, वो आपकी कंप्लीट होती रहेंगी और उसके बाद फिर जो आगे का लिटरेचर बचा हुआ है उसको उसमें हम लोग चलेंगे, ठीक है। तो लगभग इस मंथ में, ये मई ऑफ मई चल रहा है ना, तो मई में अपन लोग यूनिट नंबर 17, 18, 19, 20 है ना, इनको अपन लोग कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। विथ MCQs, विथ कहना चाहिए कि ओरिजिनल टेक्स्ट, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं देवियों सज्जनों, नेक्स्ट आगे देखते हैं, समझते हैं। चलिए, तो यहाँ पे कुछ लर्निंग आउटकम दिया है, हालाँकि इसका कोई मतलब नहीं है। आगे चलते हैं। On his blindness further exploration, इस पे देखते हैं क्या लिखे हैं मिल्टन ने। तो you now understand the structure and meaning of On His Blindness, a poem by John Milton. With the following prompts you will have the ability to learn more and improve your understanding. अब यहाँ पे फर्दर एक्सप्लोरेशन में अगर हम समझें तो यहाँ पे जॉन मिल्टन के जो ख्यालात हैं वो लिखे गए हैं। इसमें जॉन मिल्टन जो हमारे राइटर हैं, जो हमारे पोएट हैं, वो ये लिखते हैं कि अगर आपके पास कोई टैलेंट है तो उसको आप यूज करते रहिए, उसको उस पर आप काम करते रहिए, ठीक है। ऐसा ऐसा बिल्कुल मत कीजिए कि उसको और इम्प्रूव करिए, उसको ऐसा छोड़ मत दीजिए, ठीक है। भले आपके पास कितनी भी परेशानी आ जाए, कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, जैसे कि जॉन मिल्टन क्या हो गए, अंधे हो गए, तो अब ये कि वो छोड़ दे पोएट्री लिखना, तो वो फिर भी और पोएट्री लिख रहे हैं। और देखिए इतनी शानदार पोएट्री लिखी है कि आप लोग, हम लोग पढ़ रहे हैं आज तक, ठीक है। तो यहाँ पे पोएट जो है वो यही चीज बताने की कोशिश कर रहे हैं ऑन his blindness की ऊपर, ठीक है। अब यहाँ पे ये कुछ बायोग्राफी है जॉन मिल्टन की, जॉन मिल्टन की, उसको हम लोग समझ लेते हैं, ठीक है। इस पे भी क्वेश्चन बनते हैं। कल मैंने आपको एक क्वेश्चन बताया था, अगर आप लोग को याद हो तो बताइए कि जॉन मिल्टन की जो समाधि है, जो जॉन मिल्टन का जो ग्रेवयार्ड है वो किस जगह पे है, और जो उनका रेस्ट पीस है, क्या बोलते हैं, peace place, rest resting place, sorry resting place जो है वो आ, आ, कहाँ पे है। ये आपका क्वेश्चन है, इसका आप आंसर देंगे कमेंट बॉक्स पे, ठीक है। Now that you know that John Milton was an English poet who went blind, तो यहाँ पे आप लोग जानते हैं कि जो जॉन मिल्टन है वो इंग्लिश पोएट है, जो क्या हो गए थे, ब्लाइंड हो गए थे, अंधे हो गए थे। It it's time to learn more about him and what his life was like before and after he wrote his poem. और जब ये अंधे हो गए तो उस समय इन्होंने बहुत सारी चीज़ों को क्या किया, सीखा, उनके बारे में जाना, और फिर उन्होंने क्या किया, उसके अंधे होने के पहले भी राइटिंग करते थे, उसके बाद भी इन्होंने क्या किया कि निश्चय किया कि हम राइटिंग ही करेंगे।
अच्छा, पहले राइटिंग करते तब उनकी आँखें थी तो ये तो अच्छी बात है, लेकिन जब बाद में भी वो राइटिंग कर रहे हैं, मतलब जब वो कहना चाहिए कि जब वो अंधे हैं फिर भी वो क्या कर रहे हैं, राइटिंग कर रहे हैं, लिख रहे हैं, तो ये चीज़ है, ठीक है। तो और उन्होंने छोड़ा नहीं उसे, क्यों? क्योंकि बोल रहे हैं कि भगवान की इसी, इसी की मतलब इसी के इसी यही भगवान ने मुझे इसी काम के लिए तो चुना था और वो काम मैं मतलब सेवा जो है वो मैं कर रहा हूँ, ठीक है। आगे चलते हैं। Do some research on his personal life as well as him impact and legacy and write a short biography of him touching on these important point. अब यहाँ पे क्या है, do not some research on his personal life, मतलब ज़्यादा इनके um, some research on his personal life as well as do some research on his life personal life as well as him impact and legacy and write a short biography of him touching on this important point. यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं, लेकिन इनके जो जीवन का जो परिचय है, इनके जो बायोग्राफी है उसके बारे में थोड़ा-थोड़ा चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेंगी, ठीक है। We sure reference him important work, जैसे कि इम्पोर्टेंट वर्क आप लोग को पढ़ना चाहिए इनका, अदर कंटेम्प्रेरी राइटर, इनके जो आ, समकालीन जो राइटर होते हैं उनके बारे में आपको पढ़ना चाहिए, and his personal philosophy including his religious belief. इनकी ये जो है ना भगवान के ऊपर रिलीजियस बिलीफ इनका बहुत ज़्यादा था, ठीक है। इस पे इन्होंने पुस्तक भी लिखी है एक, ठीक है, मैंने आपको शायद बताया भी था कल। कंपेयर एंड कॉन्ट्रास्ट, मैं थोड़ा सा देख लेता हूँ कि आप लोग में इससे किसने कमेंट किया है और किसने अभी कमेंट नहीं किया है, तो जो मैंने क्वेश्चन किया था, ठीक है। चलिए देखते हैं, कुछ लोगों ने किया है निश्चित तौर पे। लिखा है सेंट गिल्स क्रिपलेट क्रिपल गेट, ठीक है। Sir Neha ji, sir yes Neha ji, Cripplegate, ठीक है। लंदन फॉर स्ट्रीट, ठीक है। चाइल्ड मीन्स कॉल, ठीक है। देखिए मैं आप लोग को बता दूँ कि मैंने आप लोग को जो बताया था, आप लोग ने नाम सही लिया है। रेस्टिंग प्लेस का नाम है सेंट गिल्स विदाउट क्रिपल गेट, ये इनका रेस्टिंग प्लेस है जहाँ पे इनको क्या किया गया है, दफनाया गया है, ठीक है। सेंट गिल्स विदाउट क्रिपलेट क्रिपलेगेट। अच्छा एक चीज और बताना था मुझे आप लोग को, ये लिखा, हम्म, ये जो पोएम लिखी गई थी वो 1655 पे लिखी गई थी, ठीक है, जब ये क्या हुए थे, अंधे हुए थे, ठीक है। वैसे आपको पता है 1650 टू 1660 के बीच में लिखी गई थी, ठीक है। ये पूरी समरी हम लोग ने देख ली है, पढ़ ली है, इस पे कोई अगर क्वेश्चन हो तो बताइएगा, अगर नहीं है तो कोई अच्छी बात है, ठीक है। बायोग्राफी के बारे में थोड़ा सा हमने देख लिया, हालाँकि इसमें आपको मैंने कल ही सब चीजें बता दी थी, ठीक है।
देखिए कुछ पोएम है जो आपने अभी पढ़ी है। This poem is a sonnet written in iambic pentameter with a particular rhyming scheme. Try writing, ठीक है, इसकी पर्टिकुलर राइमिंग स्कीम है, मैंने आपको कल बताया भी था, A B B A, A B B A, C D C, C D C. Try writing your own sonnet that follow this same pattern. और इन्होंने इसी पैटर्न पे बहुत सारी क्या की हैं और भी सोनेट लिखने का प्रयास किया है। It can be about whatever subject interest you, uh, though if you really want to get into the spirit of Milton, you may want to include subject like religious, death and morality. मतलब इनकी जो जो इनका इंटरेस्ट होता था स्पेशली सबसे ज़्यादा तो रिलीजियस ही लिखते थे, और उसके अलावा भी जैसे रिलीजन से संबंधित है ना, डेथ से, मॉरलिटी से, ये सब सब्जेक्ट इनके पोएम के होते थे जो ये लिखते थे, ठीक है, इतना लिखना पसंद करते थे। स्ट्रक्चर मैंने आपको कल ही बता दिया था कि एक मिल्टोनिक या इटालियन सोनेट है, ठीक है, और उसके साथ साथ मैंने आपको इसकी राइमिंग स्कीम बता दी थी, ये है, ठीक है, आयम्बिक पेंटामीटर में है, ये है एक आपको इंपॉर्टेंट चीज आप लोग को जान लेनी चाहिए, ठीक है। Between this format and Petrarchan, Petrarchan या शेक्सपियरियन, देखिए सोनेट वैसे दो ही प्रकार की होती है, एक तो पेट्रार्कन सोनेट होती है, एक शेक्सपियरियन सोनेट होती है। जो पेट्रार्कन सोनेट होती है ना, वो पेट्रार्कन सोनेट ही क्या होती है आपकी पेट्रार्क, जो पेट्रार्क राइटर हैं उनके नाम पे इसको पढ़ा था, इसी को अपन इटालियन सोनेट बोलते हैं, इसी को आप मिल्टोनिक सोनेट भी बोलते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, it is separate into one octave, इसमें एक ऑक्टेव होता है जो ऑक्टेव मतलब आठ लाइन का एक ऑक्टेव होता है जो क्वाड्रेंस में चार चार लाइनों में बटा होता है। The first eight lines and one sextave that remaining six line, और जो बचा हुआ पार्ट होता है एट लाइन के अलावा वो बचता है सेक्सटेव। सेक्सटेव की ही राइमिंग स्कीम मैंने आपको बताई थी, C D C C D C. चलिए अब हम लोग पढ़ेंगे लिटरेरी डिवाइसेस, ठीक है। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको मिलेंगे, उसको आपको समझना है, उस पर क्वेश्चन आपके बनेंगे, ठीक है। पढ़ने में आप लोग को मजा आ रहा है कि बोर तो नहीं हो रहे हैं? एक्चुअली क्या है, थोड़ी सी ऐसी क्लासेस जो होती है वो बोर हो जाते हैं, ठीक है। तो आप लोग बोर तो नहीं हो रहे हैं? बोर हो रहे तो बताइए फिर। और आज आप लोग में से कितने लोगों का वर्ग दो का पेपर हुआ है, कैसा रहा है आप लोग का पेपर, उसके बारे में भी आप लोग कमेंट करके बताइए। निश्चित तौर पे आप लोग का पेपर अच्छा गया होगा, ऐसी मैं उम्मीद करके चल रहा हूँ, ठीक है। चलिए, तो Milton make use of several literary device in when I consider how my light spent, ठीक है। तो यहाँ पे मिल्टन जो है इन्होंने कई तरह की लिटरेरी जो डिवाइसेस हैं उनका क्या किया है, यूज किया है। किसमें?
किसमें यूज किया है? When I consider how my light is spent, मतलब जो हमारी पोएम है उसमें, ठीक है। These included but are not limited to example of alliteration, uh, caesura and uh, enjamb, uh, enjambment, ठीक है, enjambment। तो यहाँ पे जो ये इसका मतलब है, यहाँ पे जो आपके फिगर ऑफ स्पीच वगैरह है उनका भी यूज किया गया है, पोएट ने, पोएट ने किया है, जैसे एलिट्रेशन का किया है, ठीक है, और कैस्यूरे का किया है और इंजैममेंट का किया है, इनका भी क्या है लिटरेरी डिवाइसेस जो है इनका प्रयोग यहाँ पे पोएट ने किया है। The first of this, uh, alliteration is a kind of repetition concerned with the use and re-, reuse of the some consonant sound at the beginning of multiple words. The first of these alliteration is a kind of repetition. जो alliteration होता है ना उसमें क्या होता है, alliteration मतलब ही होता है repetition, ठीक है, शब्दों का repetition ही क्या कहलाता है, alliteration कहलाता है। कंसर्न विद द, अब यहाँ पे पोश-, एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि ये जो पोयम है इसमें सबसे ज्यादा किस फिगर ऑफ स्पीच का प्रयोग किया गया है, तो आपको बताना क्या है, एलिट्रेशन, ठीक है, ना सिमली ना और कोई वर्ड, सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट जो आपका फिगर ऑफ स्पीच है इस, इस पोयम में वो है एलिट्रेशन, ठीक है। और, और भी हैं उसके अलावा यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है दो और भी फिगर ऑफ स्पीच है, उनको भी आप लोग जान लीजिएगा, अ, ध्यान रखिएगा। ऐसा, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है, निम्न में से किस फिगर ऑफ स्पीच का यूज इस पोएम में नहीं किया गया, एलिट्रेशन, ये आपको दो ऑप्शन और मिल जाएँगे, एक और ऑप्शन अलग से रहेगा, तो वो जो ऑप्शन अलग से रहेगा वो इसका आंसर नहीं होगा, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे concern with the use of reuse of the same consonant sound at the beginning and of multiple word. तो ये वही एलिट्रेशन मतलब होता है, जैसे वर्ड है तो वाइड हो गया ना, जैसे in the second line as well as serve and stand, तो ये देखिए वर्ड डब्लू डब्लू का जो है बार बार रिपीटेशन होना, एस का बार बार क्या होना, रिपीटेशन होना, ऐसे जो वर्ड होते हैं ये एलिट्रेशन का क्या होता है, एग्जाम्पल होता है, ठीक है। अगर मैं आप लोग को मेन टेक्स्ट से दिखाऊं तो देखिए मैं आपको मेन टेक्स्ट से दिखा देता हूं, इसका जो ओरिजिनल टेक्स्ट है ना उससे मैं दिखा देता हूं आप लोग को। जैसे ये देखिए यहाँ पे मिला, देखिए सर्व मिला ना, सर्व, तो ये एस और ये क्या मिला, स्टैंड, ठीक है। जैसे क्या मिला आपको, मैं और शब्द दिखा देता हूँ आप लोग को। एक वर्ड वाइड वाला लाइन थी ना, ये देखिए डब्लू वर्ड और बाइट, तो ये आपके एलिट्रेशन का ही क्या है, प्रकार है, ठीक है।
तो स्ट्रक्चर हो गया, लिटरेरी डिवाइसेस हो गई। इसमें लिटरेरी डिवाइसेस में और भी हैं। यहाँ पे है caesura are seen when the poet insert a pause either through punctuation और मीटर। यहाँ पे पंक्चुएशन और मीटर पे जो बेस्ड होता है कैसुरे, ठीक है। और in the middle of a line it can fall at the beginning, the true middle और near the end. For example line it reads I fondly ask but patience to prevent. There is another example in line 12 near the end of the poem, I is kindly thousand and his binding speed. अब यहाँ पे क्या है मैं आपको समझाता हूँ ये दोनों लाइन का, ये क्यों यहाँ पे कैसुरे जो फिगर ऑफ स्पीच है वो क्यों है, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक जो है ना आई फाउंडली आस्क क्वेश्चन, देखिए यहाँ पे इनका सम पॉइंट लग गया ना, और उसके बाद फिर हमारा अभी और भी सेंटेंस चल रहा है। तो जब कभी ऐसा लिखा जाए तो ये इसी का एग्जाम्पल होता है। कौन सा साइन, ये देखिए, ठीक है। और इसी तरह एक जगह और आपको मिलेगा, देखिए ये इज काइंडली, इस काइंडली के बाद फुल स्टॉप लग गया ना, उसके बाद फिर और भी आगे लाइन चल, तो ये जो सेंटेंस होता है वो किसका होता है, वो होता है आपका कैसुरे का, ठीक है। तो ये चीज अभी आपको समझनी है। ऐसे पूछ सकता है कि इस लाइन पे क्या है। देखिए अब क्वेश्चन कई प्रकार से पूछा जा सकता है, वो मैंने आपको बता दिया कैसे कैसे पूछा जा सकता है। जैसे कि मैं एक बार और बता देता हूँ आप लोगों को। देखिए क्वेश्चन आपको सिंपल सा ये पूछा जाएगा, ये लाइन दी जाएगी, कौन सा, अम, ये वाली, I fondly ask but patience to prevent. अब ये लाइन दे दी जाएगी और आपसे पूछेगा कि कौन सा निम्न में से कौन सा फिगर ऑफ स्पीच इसमें है। अब आपको फिगर ऑफ स्पीच अगर पता है तो फिर आप निश्चित तौर पे इसका आंसर दे पाओगे, अगर नहीं पता तो फिर आप फंस जाओगे यहाँ पे, ठीक है। जब क्वेश्चन टफ पूछेगा ना तो ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। एक क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है आप आपसे, इसमें भी वही फिगर ऑफ स्पीच है, is kindly thousand at his beginning binding speed, ठीक है। इसमें भी आपको ध्यान रख के चलना है। लास्ट हमारा है in enjamb enjambment is a common literary device that appears at the end of line, ये end of line, when a phrase is cut off before its natural stopping point. For example, the uh, the trans transition between line 11 and 12 and between line 8 and 9. इसका मतलब आप समझते हैं क्या होता है। यहाँ पे ये है एग्जाम्पल, एग्जाम्पल मतलब यहाँ पे जो लास्ट की लाइनें हैं ना उसकी बात कर रहा है ये, मतलब जब पोएट के ये क्या होता है अंत में होता है, और इसमें क्या कैसे होता है ये देखिए बता रहे हैं ओरिजिनल टेक्स्ट से।
मतलब देखिए ये पूरी जो बातें चल रही हैं वो अलग प्रकार की चल रही हैं, उसमें सीधे क्या लगा दिया, जितना भी उनका क्वेश्चन था उसका यहाँ पे क्या कर दिया, कंक्लूजन कर दिया कि भैया जो मैं सोच रहा हूँ ना काम करने के लिए कि करूँ कि ना करूँ, तो यहाँ पे ये आ गया कि भगवान के पास तो हजारों लोग हैं, हजारों हजारों लोग हैं जो काम कर रहे हैं, और ऐसे भी हजार लोग हैं जो वही काम करने के लिए इंतजार भी कर रहे हैं। तो ये पोएट यहाँ पे कह रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझनी है। और जो लिटरेरी डिवाइसेस हैं वो भी आप लोग की कंप्लीट हो गई हैं, ठीक है। और उसके बाद आपके आएंगे MCQs, उसको भी बता देंगे। तो आप लोगों को ये चीज़ समझ में आई जो मैंने अभी बताई हैं, उसके बारे में समझ में आया क्या? यहाँ पे अच्छा अच्छा कुछ कमेंट आए हैं। Good evening sir, Pradeep ji बोल रहे हैं कौन सी फिगर ऑफ स्पीच थी इस, स्पीड वाली लाइन में? स्पीड वाली लाइन पे कौन सी? जय श्री राम योगेश जी। नेहा सर एक बात बोलनी है सर, प्लीज सर प्लीज एक दिन में एक टॉपिक करवा दीजिए, सिलेबस बहुत ब्रॉड है। ये बात तो अच्छी है नेहा जी, लेकिन मैं आप लोग को बता दूं नेहा जी सभी लोग को कि अभी आपकी दो क्लासें चल रही हैं, एक लिटरेचर की चल रही है, एक ग्रामर की चल रही है। अगर कोर्स कंप्लीट इस महीने अगर जितना मैंने टारगेट बनाया अगर वो कंप्लीट नहीं हो पाया तो मैं निश्चित तौर पे आप लोग की English grammar को खत्म करने के बाद आपकी लिटरेचर की दो क्लासें कर दूंगा, ठीक है। तो उसमें अपन लोग दो चीजें डिस्कस करेंगे तो वो जल्दी अपना कंप्लीट हो जाएगा, उसमें आप लोग टेंशन मत लीजिए, वो ज्यादा टेंशन मेरी, मेरी है, ठीक है। Enjambment means run on line in lines of stanza. अच्छा, यहाँ पे मैं समझा नहीं रोशनी जी आप क्या कहना चाहती हैं, चलिए मैं समझा देता हूँ एक बार और। दो मिनट।
हाँ तो चलिए क्या थी बात? Enjambment is a common literary device that appears at the end of lines. मतलब लाइन के एंड में क्या होती है, ये फिगर ऑफ स्पीच या लिटरेरी डिवाइस क्या होती है, आती है, यूज होती है। When a phrase is cut off before it natural stopping point. और जैसे कि, अ, होता है ना कि जब नेचुरल मतलब फ्रेज टाइप में एंड होती है, जैसे यहाँ पे आप ओरिजिनल टेक्स्ट को देखें या फिर आप सिंपल सा ये समझ लीजिए कि जब हमारी जो, जो, अ, जैसे मान लीजिए पूरा गाना पॉजिटिव है और लास्ट में क्या हो जाए, निगेटिव हो जाए, तो उस चीज को ऐसा अपन बोलते हैं, ठीक है। देखिए <clears throat> ये हमारी लास्ट की दो लाइन को छोड़ दिया जाए तो जो ऊपर की लाइनें हैं वो एक तरफ से ऐसी चल रही हैं कि प्रश्न और उत्तर, प्रश्न और उत्तर, प्रश्न और उत्तर, ठीक है। <clears throat> और यहाँ पे जो पोएट का जो दिमाग जो कह रहा है वो ये कह रहा है कि मैं इतना क्यों सोच रहा हूँ भैया, पोएट के, पोएट इतना क्यों सोच रहा है, हमारे भगवान के पास तो बहुत सारे लोग हैं वर्क करने के लिए, काम करने के लिए, उतना बिना रेस्ट किए लोग काम कर रहे हैं और सेवा दे रहे हैं अपनी, ठीक है। और इतने ही लोग क्या है खड़े हुए हैं इन, यहाँ पे क्या किया गया है, समझाया गया है, बताया गया है, ठीक है। अभी क्लियर हुआ नेहा जी? नेहा जी ने शायद रोशनी जी ने पूछा था। कमेंट क्या आए हैं रोशनी जी, ऐसा, अ, अ, यहाँ पे आया सेंटेंस वन लाइन में एंड नहीं होता है, वो दो एंड लाइन और थ्री या फोर लाइन में जाके एंड होती है, ऐसा क्लास मैम ने बताया था। हाँ, वो जो आप बोल रही हैं वो ये चीज़ बोल रही हैं आप, आप ये बोल रही हैं कि इसका जो मतलब होता है वो एक लाइन में क्लियर नहीं हो पाता, बिना मतलब जो अर्थ है वो एक लाइन पे क्लियर नहीं होगा, उस, उसके लिए कई लाइनों की आवश्यकता होगी, इसको आप बोल रही हैं। हाँ, तो ये भी आप बिल्कुल बोल सकती हैं, ठीक है, बिल्कुल इसमें आप, अ, बिल्कुल ऐसा बोल सकती हैं जैसे कि ये आपने बोला कि and post over land and ocean without rest, ऐसे बहुत सारे, अ, जो लोग हैं जो कहाँ पे हैं, अ, लैंड जमीन पर भी काम कर रहे हैं और समुद्र में भी काम कर रहे हैं बिना रेस्ट किए, और दे ऑल्सो सर्व, और वो अपना जो, अ, सेवा दे रहे हैं वो देने के लिए कुछ लोग ऐसे भी हैं जो खड़े हुए हैं अपने बारी का इंतजार कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसा ही बोल सकते हैं कि मतलब अपनी जो, अ, जो अपना क्या कहना चाहिए कि जो एक लाइन पे उसका अर्थ क्लियर ना हो पाए, उसके लिए दो या दो से अधिक लाइनों की आवश्यकता हो, उसको भी बोल सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक चीज मैं आप लोग को बता रहा हूँ कि जैसे पूरी जो पोयम होती है वो अलग फॉर्म में चलती है और लास्ट की जो दो लाइनें होती हैं वो अलग फॉर्म मतलब अलग चेंज हो जाती हैं, वो चीज मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। चलिए तो क्लियर हो गया यहाँ तक। अभी कोई दिक्कत किसी को? या, या कह सकते हैं थॉट भी, हाँ थॉट भी ठीक है। थॉट की तो मैं बात कर रहा था कि जो थॉट चल रहा है ना वो यहाँ पे चेंज हो जाएगा, लास्ट की दो लाइनों पे क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा रोशनी जी, ठीक है। चलिए तो और किसी कोई प्रश्न अभी प्रदीप जी और भी जो लोग जुड़े हुए हैं, चरण सिंह जी, योगेश जी, और किसी को कोई घनश्याम जी कोई क्वेश्चन हो बताइए, उसको क्लियर किया जाए और उसके बाद आगे चलते हैं। चलिए तो आज हम लोग कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं MCQs वाले, ठीक है, और इस पोएम को करते हैं क्या, समाप्त, ठीक है। तो चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को, और इस सेशन में हम लोग देखेंगे MCQs, ठीक है, और ये चैप्टर हमारा हो जाएगा क्लोज, ठीक है। तो MCQs करना चाहेंगे आप लोग? Are you ready guys? चलिए तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the poet of on his blindness is, जो ऑन his blindness के जो पोएट हैं वो कौन है? तो ये तो आप जानते ही हैं, जॉन मिल्टन है। बड़े आसानी से क्वेश्चन आपसे आ, पता चल जाएगा। A man should be absolutely, ठीक है, जो मैन है, जो आदमी है वो कैसा है, एब्सोल्युटली मतलब निश्चित तौर पे कैसा है, क्रूल, क्रूल है, ठीक है, सॉफ्ट है, स्ट्रॉन्ग है या मर्सीफुल है, कैसा है व्यक्ति? इसका आंसर आप लोग मुझे बताइए। A man should be absolutely, तो आदमी को कैसा होना चाहिए, कैसा रहना चाहिए, तो वो यहाँ पे पोएट के अनुसार जो बोल रहे हैं वो कहना हो कैसा होना चाहिए। क्रूल तो होना नहीं चाहिए, ये तो आप जानते हैं, क्रूल मतलब निर्दयी, सॉफ्ट मतलब जो एकदम क्या हो, बहुत ज्यादा क्या हो, सॉफ्ट हो, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए, ठीक है, एकदम हालांकि सॉफ्ट होना चाहिए लेकिन ऐसा भी सॉफ्ट ना हो जाए कि उसका सब फायदा उठा लें, ठीक है। स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग मतलब क्या होता है, एकदम मजबूत कठोर हृदय, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। मर्सीफुल होता है, मर्सीफुल मतलब होता है कृपालु दयालु होना चाहिए, ठीक है। जैसे किसी को कोई समस्या आ गई, जैसे पोएट ही क्या हो गए, अंधे हो गए, तो अब आदमी जो होता है उसको कैसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए कि वो कृपा कर सके, कृपालु हो, दया उस पर भावना भरी हो, ठीक है। लेट अस प्रे टू, चलो भगव-, चलो प्रार्थना करते हैं, चलो हम प्रार्थना करते हैं किससे, गॉड से, गॉडेस से, गॉड से, प्राइम मिनिस्टर से, या फिर आप लोग प्रेसिडेंट से, किससे आप प्रार्थना करना चाहेंगे। तो यहाँ पे जो पोएट है वो प्रार्थना किससे कर रहे हैं भैया, भगवान से कर रहे हैं कि भगवान मुझे क्यों आपने ऐसा बना दिया, क्यों आपने मुझे अंधा कर दिया, कि कैसे मैं अपनी आधी जिंदगी बी-, जीऊंगा। तो यहाँ पे ये पोएट बोल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया गॉड। <clears throat> आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है गॉड नीड्स प्योर, ठीक है। गॉड को किस, अम, चीज की आवश्यकता है, प्योर हार्ट की, प्योर सोल की, प्योर कंसाइज की और प्योर मैन की। तो किस चीज की आवश्यकता है, तो ये तो आप लोग को मैंने, अ, पोएम में बताया हुआ है, ठीक है। गॉड, बहुत बढ़िया रोशनी जी, बहुत बढ़िया प्रमोद जी, ठीक है, बढ़िया आंसर तो आप लोग सभी दे रहे हैं, बहुत बढ़िया। चलिए तो यहाँ पे आप लोग का जो आंसर आया है वो आया है 4 नंबर का आंसर ए, हार्ट, ठीक है। तो यहाँ पे जो, अ, गॉड, वो किस चीज की आवश्यकता गॉड को होती है, तो भैया वो प्योर हार्ट की। अगर सच्चा हृदय है, सच्चा जो अगर दिल है, तो निश्चित तौर पे आप क्या कर सकते हैं, अच्छे से जीवन अपना क्या कर सकते हैं, व्यतीत कर सकते हैं। और भगवान को उसी चीज की क्या होती है, अ, जरूरत होती है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, dash should not be looked down, ठीक है, dash should be, should not be looked down, the road, the forest, the blind, the, uh, uh, the river, ठीक है। Dash should, uh, not be looked down मतलब किसको कोई भी चीज नहीं दिखती है, ठीक है। तो भैया वो किसको नहीं दिखती, द ब्लाइंड, जो अंधा है व्यक्ति, उसको कोई भी चीज नहीं दिख पाती और वो उसको क्या होती है, प्रॉब्लम होती है भाई, वो जब देख ही नहीं पाएगा तो कैसे क्या होगा। Surdas was also a poet, big poet, large poet, small poet या ग्रेट पोएट, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर 6 का, Surdas was also a big poet, great poet, small poet या लार्ज पोएट, इसका आंसर दीजिए। <clears throat> यहाँ पे जैसे प्रमोद जी ने लिखा ना 5 का सी, इस तरह से आप भी लिखा कीजिए, तभी तो पता चल पाएगा कि कौन से क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं। हो सकता है आप लेट हो गए हों, हाँ, या फिर ऐसा लिख सकते हैं जैसे रोशनी जी ने लिखा था ग्रेट।
ठीक है, तो आप लोग का आंसर आ गया, मैं आप लोग को बता देता हूँ, वो ग्रेट पोएट कहेंगे। सूरदास जी एक क्या थे, ग्रेट पोएट थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, John Milton was a great poet, musician, writer, actor, कौन है? तो भैया John Milton is a poet, ये तो आपको पता हुआ, अच्छे से चीज पता है, ठीक है। फिर यहाँ पे है, Milton is known for his good face, hair style, smart look, grand style. तो जो जॉन मिल्टन थे वो किस लिए इतने ज़्यादा फेमस थे? अपने गुड फेस के लिए, हेयर स्टाइल के लिए, स्मार्ट लुक के लिए, या फिर ग्रैंड स्टाइल के लिए? किस चीज़ के लिए जो हमारे पोएट हैं वो फेमस थे? भैया वो थे स्मार्ट सॉरी ग्रैंड स्टाइल के लिए, ठीक है। अपनी एक अच्छी स्टाइल के लिए वो क्या थे, बहुत ज़्यादा फेमस थे, ठीक है। आगे चलते हैं और भी कुछ चीज़ों को हम क्या करते हैं, समझते हैं, ठीक है। Where his mild yoke they serve dash best, her best, his best, him best, they best, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि आ, कौन सा प्रीपोजिशन आ सकता है, सॉरी प्रीपोजिशन मैं बोल रहा हूँ, प्रोनाउन आ सकता है। देखिए हर बेस्ट इसलिए नहीं होगा क्योंकि वो महिलाओं की बात नहीं कर रहे, वो किसी पर्सन की बात कर रहे थे, ठीक है। हिज, हिज बेस्ट इसलिए नहीं होगा, हिज बेस्ट, हिज बेस्ट हो सकता है क्योंकि पोएट ने अपना ऑन हिज blindness, his ही तो लिख के चल रहे थे। अच्छा, हिम बेस्ट इसलिए नहीं होगा क्योंकि हिम जो है वो आपका क्या है, ऑब्जेक्टिव केस का प्रोनाउन है और यहाँ पे ऑब्जेक्टिव की जरूरत नहीं है, ठीक है। और क्योंकि बेस्ट ऑलरेडी लास्ट में लिखा हुआ है, दे, दे होता है सब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव की आवश्यकता भी वहां पे नहीं है। तो यहाँ पे क्या होगा, दे सर्व हिज बेस्ट, ठीक है। सभी को अपना बेस्ट क्या करना चाहिए, देना चाहिए। Doth God exact deliver light dash, accept, denied, accepted या एक्सपेक्टेड। तो ये पूरी लाइन आपसे पूछी गई है। तो यहाँ पे एक्चुअली क्वेश्चन क्या था मैं आप लोग को बता देता हूँ। यहाँ पे था doth God exact deliver light denied. अगर आप लोग ओरिजिनल टेक्स्ट देखे होंगे तो ये लाइन सीधे सीधी वहां पे लिखी हुई है, ठीक है। तो आपको मिल जाएगी, आप उसे देख सकते हो। आगे चलते हैं और भी देखते हैं। John Milton was a well known Puritan poet of the dash century. तो भैया जॉन मिल्टन जो है वो सेवनटीन सेंचुरी के क्या हैं, पोएट हैं, ये आप लोग को पता होना चाहिए। अभी ये मैं इजी क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूँ, आगे आगे जैसे चलते जाएंगे वैसे वैसे टफ क्वेश्चन आते जाएंगे। अब ये जो क्वेश्चन है जो अभी आप देख रहे हो, John Milton was a well known Puritan poet of dash century. तो यहाँ पे जो कौन सेंचुरी के पोएट थे, तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप हल्के में मत लीजिएगा, ये हल्का क्वेश्चन है, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। सेवनटीन सेंचुरी के ये पोएट थे, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करते हैं। तो ये ग्रेट पोएट, ये तो आपको पता है ट्वेल्व नंबर, ठीक है।
On his blindness deal with poet, जो ऑन his blindness है वो पोएम क्या डील कर रही है, किस चीज पे, किस बात पर वो क्या कर रही है, बात कर रही है, ठीक है। तो इस पे पोए, इस पे क्वेश्चन है आपका, तो मेंटल कंडीशन पे, ठीक है, सफरिंग पर, थॉट पर, फिलोसफी पर, ठीक है। तो किस चीज पर ये जो पोएम है वो क्या कर रही है, डील कर रही है। On his blindness deals with poets, mental, mental condition, suffering, thought, दो या फिलोसफी। तो मैं आपको बता दूँ मेंटल, मेंटल कंडीशन पे ये पूरी पोएम क्या कर रही है, डील कर रही है। कैसे मेंटल कंडीशन पे, तो मेंटल कंडीशन पे ऐसे ये जैसे मान लीजिए वो पोएट अब अभी तक सब अच्छा था उनके पास जीवन में, लेकिन उनके अचानक आंखों की क्या हो गई, रोशनी चलेगी। जब आंखों की रोशनी चली गई, रोशनी आप, आपकी बात हो रही है यहाँ पे, आंखों की रोशनी जब चली गई तो क्या हुआ भैया, आंखों की रोशनी चली गई, उनको दिख ही नहीं रहा। तो यहाँ पे उनकी जो मेंटल कंडीशन है वो क्या हो गई, डैमेज हो गई है, मेंटल कंडीशन उनकी जो है खराब हो गई है, ठीक है। The including six line of the poem are called, जो सिक्स लाइन होती है पोएम को उसको हम क्या कहते हैं? Mental condition are frustration of inside, yes बिल्कुल, जो, uh, उनके अंदर का जो फ्रस्ट्रेशन है, जो uh, टूट चुके हैं, वो उनका क्या हुआ, डैमेज हुआ है, ठीक है। अच्छा बहुत बढ़िया, सभी लोग के सही जवाब आ रहे हैं। सिक्स लाइन को सेक्सटेप कहते हैं। अच्छा फाइव लाइन को क्या कहते हैं, इसका आंसर कोई बता सकता है क्या कमेंट में? फाइव लाइन को क्या कहते हैं जानते हैं तो कमेंट करके बताइए, जब तक मैं आगे चलता हूँ। आगे नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो ये है कि the opening eight line of the poem are called, जो लास्ट की, जो स्टार्टिंग की जो एट लाइन होती हैं उनको क्या कहते हैं, तो उसको तो कहते हैं ऑक्टेव, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन है, यहाँ पे question on his blindness is Shakespearean sonnet, only sonnet, Petrarchan sonnet, ठीक है। तो यहाँ पे ओनली सोनेट तो कुछ ऐसा होता ही नहीं है, हालांकि यहाँ पे शेक्सपियन सोनेट या पेट्रार्कन सोनेट आपको दे सकता है, इनमें से कौन सी सोनेट होगी, तो आप इसको पेट्रार्कन सोनेट, मिल्टोनिक सोनेट या इटालियन सोनेट कह सकते हैं। ये तीनों सोनेट एक ही हैं, ठीक है। यहाँ पे एक ऑप्शन आ सकता है इंग्लिश सोनेट का भी, ठीक है। यहाँ पे पूछ रहा है कि ऑन his blindness poem को किसने कंपोज किया था, तो ये आपको पता है जॉन मिल्टन ने क्या किया था, इसको कंपोज किया था, ठीक है। तो इसके बारे में आप तो जानते ही होंगे, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे और समझते हैं। यहाँ पे कंसीडर एक वर्ड आया था, कंसीडर, ठीक है, फर्स्ट लाइन में ही था, when I consider ऐसा करके एक लाइन था, तो वहां पे उस कंसीडर का मीन्स क्या था, ठीक है, कंसीडर का जो मीन्स था वो क्या कहता है, रोशनी जी सही बता रही हैं आंसर, क्वांटेन, क्वाइटेन, बिल्कुल करेक्ट रोशनी जी, बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट। रोशनी जी की पढ़ाई अच्छी है, रोशनी सिलेक्शन लेंगी। चलिए आगे चलते हैं। <clears throat> कंसीडर मतलब होता है, कंसीडर मतलब यहाँ पे क्या था कि जब मैं सोचता हूँ तो सोचना मतलब होता है थिंक, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा आंसर क्या, थिंक, ठीक है। चलिए हाइड, हाइड का आपसे पूछा गया है सिनोनिम्स क्या होता है, open, show, look over, conceal. Hide मतलब क्या होता है, इसका सिनोनिम्स आपसे पूछा गया है। तो हाइड का क्या होता है, तो भैया होता है कंसील, छुपाना, ठीक है। यहाँ पे होता है चाइल्ड, ये चाइल्ड मैंने बताया था आपको, बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है चाइल्ड। चाइल्ड मतलब होता है स्कॉल्ड, डांटना, ठीक है। ये सब चीजें आप लोग देखते रहिएगा, पढ़ते रहिएगा। और भी बहुत सारे क्वेश्चन इसमें मैंने लगभग रखे हैं 40 क्वेश्चन के आसपास। ये कुछ इजी क्वेश्चन, इसके बाद टफ क्वेश्चन भी हैं, उनको आप पढ़िएगा। कल हमारी जो कल संडे है, कल छुट्टी रहेगी और कल मैं थोड़ा सा और अच्छे से चीज़ों को समझ लूँ, आपका जो नया सिलेबस है, और आपकी मंडे से क्लास रेगुलर रहेगी। मई के मंथ में, मई के मंथ में आपका जो यूनिट नंबर 14 50, सॉरी 17, 18, 19, 20 है, उसको कवर अप कराने का मेरा फुल प्लान है और मैं उसे कवर करा भी लूंगा। आप लोग बढ़िया तैयार रहिए पढ़ने के लिए, ठीक है। आज जो है वो ग्रामर की क्लास नहीं रख रहे हैं क्योंकि वर्ग दो वालों का पेपर हुआ है, उनसे थोड़ा सा डिस्कशन करना है, ठीक है। और भी बहुत सारी चीज़ें उनको मैं कर लूँ और उसके बाद फिर आप लोगों से मंडे से क्लास रेगुलर अच्छे से आप लोग की रखता हूँ, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। अगर, अगर, अगर किसी को कोई समस्या हो तो आप मुझे बताइए, मैं निश्चित तौर पे उसे सॉर्ट आउट करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। और जितने लोग भी जुड़े हुए हैं वो उनसे कोई अभी क्वेश्चन है तो वो मुझे बता दीजिए, तो मैं उसे क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। ठीक है, ओके ओके ओके, ठीक है। I have also to go at invitation, okay invitation पे चले जाइए आप। इस समय तो बहुत सारे इनविटेशन चल रहे हैं, बढ़िया निमंत्रण कीजिए, बारात कीजिए, न्योता कीजिए, ठीक है। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, आज आपकी एक सेकंड क्लास ग्रामर वाली अभी नहीं रहेगी, ठीक है। आज थोड़ा सा वर्ग दो वाले स्टूडेंट से मैं बात कर लूं और उसके बाद फिर आप लोगों से चर्चा होगी और भी, ठीक है। यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है किसी का, योगेश जी का, बताइए योगेश जी कुछ कहना चाहते हैं? ठीक है, thank you Yogesh ji, thank you, thank you sir, best class, thank you Roshni ji. अभी रोशनी जी और कुछ चीजें होंगी आप का अगर नहीं क्लियर हो पाया होगा तो बताइएगा, उसको क्लियर करने के पूरा प्रयास करेंगे, ठीक है। और भी आ, क्लास आपकी सब मंडे से रेगुलर हो जाएंगी, ठीक है। अभी थोड़ा सा मैं व्यस्त था, आप लोगों को पता ही है अब, लेकिन मैं फ्री हो रहा हूँ धीरे धीरे। आज सब मेरे मेहमान जो है लगभग चले गए हैं, ठीक है। <clears throat> You are really best. Thank you Yogesh ji, good night, good night all of you, good night Roshni ji, good night.